दोस्तों, आज मैं आपको मूंग दाल का उत्तपम बनाना बताऊंगी। और मूंग दाल जो होती है बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है और इसमें बहुत ही मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। अगर आपके बच्चे दाल खाने से आनाकानी करते हैं या बोलते हैं कि रोज़ रोज़ दाल नहीं खानी है तो उनको आप इस तरीके से उत्तपम बना के दें। मैं गारंटी से बोलती हूँ कि इस तरीके से अगर आप उनको उत्तपम बना के देंगे तो उत्तपम उनको बहुत पसंद आएगा।
तो रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो।
तो चलिए मूंग दाल के उत्तपम को बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बड़े से बाउल में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा, इसमें डालेंगे हम आधा कप मूंगफली, दो हरी मिर्च और साथ ही साथ डालेंगे थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। एक टमाटर के दो भाग करके हम इसमें डाल देते हैं और अब डाल देते हैं डेढ़ कप हरी वाली यानी छिलके वाली मूंग की दाल। इस मूंग की दाल में पर्याप्त मात्रा में फाइबर पाया जाता है और ये प्रोटीन का एक बहुत अच्छा स्रोत है। और ये वाली जो दाल होती है बहुत बहुत ज़्यादा ये हेल्दी होती है और बहुत ज़्यादा ये फ़ायदा करती है। अब हमें यहाँ पर इन सारी चीज़ों को लगभग 20 मिनट के लिए ढक के इसी तरीके से गर्म पानी के अंदर छोड़ देना है। तो मिलते हैं 20 मिनट के बाद। ये 20 मिनट हो चुके हैं, दाल हमारी अच्छे से फूल चुकी है। ये देखिए, इसके पानी को हम हटा देंगे और एक से दो बार इनको हम धो लेंगे। ये यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद इन सबको डालेंगे एक ग्राइंडिंग जार में, क्योंकि इनको करना है हमें बारीक ग्राइंड। तो आधा आधा करके सारी चीज़ों को हम पीसेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसमें एक कप पानी का इस्तेमाल किया है पीसते समय। सारी चीज़ों को हम एक बाउल में निकालते हैं और इसी तरीके से बाकी दाल भी पीस के हम रेडी करके रख लेते हैं। सारी दाल यहाँ पर हमारी पिस गई है और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट तरीके से ये पिसी है। तो एक बार चला देते हैं। और अभी यहाँ पर ये दाल थोड़ी गाढ़ी है तो इसमें डाला है मैंने आधा कप पानी, मिला दिया है अच्छे से पानी को। अब हम थोड़े से इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो ये डाल दिया है मैंने एक चौथाई चम्मच के करीब जीरा, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा भी सकते हैं। एक चम्मच नमक। मिक्स कर देते हैं सबको अच्छे से।
और अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी हल्दी। तो ये मैंने डाल दी है एक चौथाई चम्मच हल्दी। हल्दी डालने से इसका जो कलर है वो भी अच्छा आता है और हल्दी एंटीबायोटिक होती है तो फ़ायदा भी बहुत करती है। मिला दिया है अच्छे से। मिलाने के बाद फाइनली हमारा ये बैटर बन के तैयार हो गया है। तो चलिए फटाफट से हम उत्तपम बना लेते हैं। तो उत्तपम को बनाने के लिए मैंने पहले से ही तवा अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया है। गर्म होने के बाद इसको थोड़ा सा हम तेल से या फिर घी से, जो भी आपके पास हो आप उससे ग्रीस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसको तेल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। ग्रीस करने के बाद हम लगभग डेढ़ चम्मच के करीब बैटर डालकर बैटर को ऐसे फैला देते हैं। बैटर को अच्छे से फैलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई प्याज, थोड़ा सा कटा हुआ टमाटर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च हम डाल देते हैं, देखने में अच्छी लगेगी। और सब्जियाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो शिमला मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको हम नीचे से सिकने देते हैं। आप देख सकते हैं ऊपर से इसका जो कलर है एकदम ड्राई ड्राई हो गया है, नीचे से सिक गया है। इसको मैंने पलट लिया है और पलटने के बाद दूसरी तरफ भी हम इसको लगभग 20 से 25 सेकंड तक सेक लेंगे। ये यहाँ पर हमारा उत्तपम हो गया है खाने के लिए रेडी। इसको हम निकाल लेते हैं। इसी तरीके से बाकी उत्तपम भी सेक के हम रख लेते हैं। सारे उत्तपम हमारे खाने के लिए रेडी हो चुके हैं। इनको सर्व करेंगे टमाटो केचप के साथ। आप चाहे तो किसी भी चटनी के साथ इनको खा सकते हैं। दोस्तों, ये जो मूंग दाल के उत्तपम है ये खाने में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा ये हेल्दी होते हैं। और अगर आप घर में एक बार इन उत्तपम को बनाएंगे तो आपके परिवार में सबको ये उत्तपम बहुत पसंद आएंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो एक कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाए रखिए, मेरे साथ जुड़े रहिए, अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।